आज की यह वीडियो प्राचीन इतिहास की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में कल परसों या फिर जब भी उनकी परीक्षा होने वाली है, उनको वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट उन सभी छात्रों के लिए होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हमने इंक्लूड किए हैं most important question and answer, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं गारंटी ले रहा हूं आपकी परीक्षा में 80 से 90% इसी वीडियो से प्रश्न आने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। चलिए पूरी जानकारी पहले मैं आपको दे दें। यहां पर ये देखिए वीडियो किन छात्रों के लिए है, बीए प्रथम यानी कि बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए है। सब्जेक्ट आपका प्राचीन इतिहास है और प्रश्न पत्र का जरूर नाम मैच कर लीजिएगा, तभी आपके लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, जिन भी विश्वविद्यालय, जिन भी यूनिवर्सिटियों में प्रश्न पत्र यानी इतिहास का जो प्रश्न पत्र है यानी पेपर का नाम वो भारत एवं विश्व की प्राचीन सभ्यताएं हैं, ये है, तभी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। ये मैच करने के लिए आप अपने एग्जाम फॉर्म फिल किया तो उसमें देख लीजिए, या फिर स्कीम है तो उसमें देख लीजिए, या फिर आपके पास एडमिट कार्ड आ गया तो उसमें मिल जाएगा। ठीक है, ये मध्यकालीन इतिहास नहीं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ये प्राचीन इतिहास है और भारत एवं विश्व की प्राचीन सभ्यताएं प्रश्न पत्र का नाम है। तो चलिए आते हैं most important question and answer के और। ठीक है, पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, जो कि कई बार परीक्षा में आ चुका है। 2022 23 के सेशन में भी प्रश्न आया था और ये 21 और 22 के सेशन भी आया था और आपकी परीक्षा इस बार उसमें भी आएगा। लिखा है कि मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, इसके बारे में परिचय पूरा हम आपको बताएंगे, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए इसके बारे में हम आपको बताते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। ठीक है, तो उसका उत्तर लिखेंगे कि मिस्र प्राचीन काल में कृषि प्रधान देश था। मतलब कृषि प्रधान का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, जहां पर खेती बाड़ी होती थी, ठीक है, अनाज उगाए जाते थे, उसका एक प्रमुख प्रधान देश था। ठीक है, कौन? मिस्र। ठीक है, यहां चावल, रुई और गन्ने की खेती होती थी। कहां पर? कहां पर? मिस्र में। ठीक है, मिस्र में क्या होता था, ये कृषि प्रधान देश था, तो यहां पर चावल, गन्ने, ये सब चीजें हुआ करती थी। ठीक है, इसकी भूमि बहुत ही अच्छी और उपजाऊ थी। उपजाऊ का मतलब एक ऐसी मिट्टी जहां पर आ, कम खर्च में ज़्यादा उत्पादन हो। मतलब कि मान लीजिए कि अगर आपके, मान लीजिए हिंदुस्तान में क्या है ना कि अगर मान लीजिए कि आपको एक बीघे में, ठीक है, दो क्विंटल मान लीजिए आपको, मान लीजिए धान मिल रहा है, तो वहीं वहाँ पर आपको डबल मिलता था। मतलब बहुत ही मिट्टी उपजाऊ और अच्छी थी। अगर जरा सा भी ध्यान से काम कर लिया जाए तो वर्ष में दो फसलें पैदा करना कठिन नहीं होता था। यानी कि अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो जल्दी से, मतलब कि कम समय में फसल उग जाती थी। ठीक है, तो आप साल भर में दो बार फसल आसानी से पैदा कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ वर्षा नाम मात्र की होती थी भैया, यहाँ पर जो बारिश होती थी बहुत ही कम होती थी। ठीक है, और प्राचीन काल में नील नदी में कभी-कभी बाढ़ आती थी। तो मिस्र में एक नदी थी जिसका नाम था नील नदी, तो उस नदी में कभी-कभी बाढ़ बहुत आ जाती थी। ठीक है, इससे लोगों को कुछ दिनों तक कष्ट रहता था। मतलब कि ए, भाई कभी-कभी आता था बाढ़, तो इससे बाढ़ आ जाता तो काफ़ी लोग भाई परेशान, जो खेती बाड़ी वाले हैं, कृषि ज़्यादा पानी हो जाएगा उनके खेत में तो समस्या होगी, तो कुछ दिन तक उनको कष्ट और समस्याओं का सामना करना पड़ता था। ठीक है, पर साथ साथ इससे भूमि की उर्वरता में वृद्धि होती थी। भाई कुछ दिन के लिए तो उनको कष्ट तो होता था, लेकिन जब पानी आ जाता था, क्योंकि बारिश यहाँ पर बहुत कम होती थी, ठीक है, तो मामला ये था कि काफ़ी जो भूमि थी वहाँ की वो उर्वरक यानी कि अच्छी, मतलब कि बहुत ही अच्छी हो जाती थी, ठीक है, और उसमें वृद्धि हो जाती थी, ओके। और फलतः मिस्र के आर्थिक जीवन में इस नदी का इतना महत्व हो गया कि इसे मिस्र की जीवन रेखा की संज्ञा दे दी गई। मतलब कि इन्हीं वजहों से भाई वहाँ पर एक प्रमुख नदी मिस्र नदी, मिस्र नील नदी थी, ठीक है, लेकिन उसमें कभी-कभी बाढ़ आता था और कभी-कभी आता था, उससे लोगों को कष्ट भी होता था, लेकिन उससे उनकी ज़मीन जो है ना वो एक तरीके से बहुत ही अच्छी और उसमें वृद्धि हो जाती थी, उपजाऊ और अधिक हो जाती थी, ठीक है। इसी कारण इसे मील नदी, ठीक है, नील नदी के नाम से जाने जाना लगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा यही है कि मिस्र के आर्थिक जीवन में इस नदी का इतना महत्व हो गया कि इसे मिस्र की जीवन रेखा की संज्ञा दे दी गई। मिस्रियों ने, जो मिस्रवासी थे, वो कृषि कर्म में आवश्यक जल के लिए भी पूर्णतः नील पर ही निर्भर रहना पड़ता था। प्राचीन मिस्रवासियों के हृदय में इस नदी के प्रति असीम श्रद्धा की भावना थी तथा वे एक देवता की भांति उसकी पूजा किया करते थे। इसलिए इतिहास पिता यानी कि हिस्ट्री के जो फादर हैं, जिनका नाम है हेरोडोटस, ठीक है, ने मिस्र को नील नदी का वरदान कहा है। यहाँ पर दो प्रश्न के उत्तर क्लियर हो गए। पहला तो आपको इतिहास के पिता को नाम पत, पता हो गया, नहीं मालूम था, तो हिस्ट्री, फादर ऑफ हिस्ट्री या फिर इतिहास के पिता हैं हेरोडोटस, ठीक है, इन्होंने मिस्र को नील नदी का वरदान कहा, ठीक है, क्योंकि भाई इनसे बहुत हेल्प मिलती थी इनको, ठीक है, नदी से, जो वहाँ की आम जनता थी, कृषि वाले थे। अगला प्रश्न आप लोगों की समस्त प्रस्तुत है। भैया पहले मैं आपको बता दूं मिस्र नदी पे हमने ज़्यादा फोकस क्यों किया, इसका मेन रीजन है क्योंकि ये प्रश्न हमेशा आता है, इसलिए मैंने सोचा इस पे थोड़ा टाइम आपको दे देते हैं ताकि आपके नस नस में बैठ जाए, ठीक है। इसका उत्तर ये क्वेश्चन अफ्रियन पे जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं कि यही आए, ठीक है, लेकिन एक क्वेश्चन जरूर आएगा अफ्रियन से जुड़ा, ठीक है। तो अफ्रियन साम्राज्य का एक मुख्य अंग उनकी सेना थी। जो अफ्रियन साम्राज्य था उनकी मुख्य अंग जो थी उनका सेना था, ठीक है, और संपूर्ण साम्राज्य की सुरक्षा का उत्तरदायित्व सेना पर ही था। यह राज्य का एक सैनिक राज्य था, मतलब कि यह राज्य एक सैनिक राज्य था, मतलब यहाँ पर सैनिक बहुत थे, ठीक है। और राजा सेना का सर्वोच्च अधिकारी था, जो आम बहुत सारी सेना थी उनका जो मुखिया था वो राजा था, ठीक है। उसकी सहायता के लिए मुख्य सेनापति होता था जिसे लिम्ब अथवा तुर्तून कहा जाता था, ठीक है। सेनापति को लिम्ब अथवा तुर्तून, तुर्तान के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारी जानकारी दी गई है, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। बाकी बहुत सारे क्वेश्चन हम आपको फिलेट करा दूंगा कि कौन-कौन से तैयार करके जाना है, ठीक है। असीरिया के विश्व सभ्यता की, विश्व सभ्यता को क्या देन है, ये इतना महत्वपूर्ण है, लेकिन असरियन वाला महत्वपूर्ण है, ठीक है, असीरिया वाला कभी कदार आता है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न प्रस्तुत है कि वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएं प्रचलित हैं, ठीक है।
ध्यान से सुनेंगे, वैदिक काल में जो धर्म है वो क्या प्रचलित है कि नहीं? तो ऋग्वेद में जिन देवताओं की पूजा पाठ या फिर पूजा अर्चना एवं स्तुतियाँ मिलती हैं, वे प्राकृतिक तत्वों में निहित शक्तियों के प्रतीक हैं। वैदिक कालीन ऋषि संसार में विभिन्न प्राकृतिक शोभाओं को देखकर प्रभावित हुए हैं, वह उनमें से नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव करते हैं। इन नैसर्गिक शक्तियों को ऋषियों ने देवताओं के उपलब्ध मानकर देवताओं के विषय में उत्पन्न विभिन्न भावों को वाक्यों के रूप में परम, ठीक है, परिणित कर दिया है। इस पवित्र वाक्यों के द्वारा देवताओं की आराधना की जाने लगी। इस प्रकार ऋग्वैदिक धर्म का जन्म हुआ। तत्कालीन समाज में यह माने जाने लगा कि तेज, शक्ति, ज्ञान व सत्य देवताओं के गुण हैं तथा वे बुराई को समाप्त, प्रकृति के नियम को नियमित, पापी को दंड एवं सदाचार को पुरस्कृत करते हैं। मतलब कि धीरे धीरे क्या हुआ ना, ऋग्वेद धर्म का जन्म हो गया, ठीक है। कैसे जन्म हुआ? तो ऋषि मुनि थे, ठीक है, जो ऋषि मुनि थे वो जो प्राकृतिक यानी कि भगवान है उनकी जो शोभा है, ठीक है, शोभा देखकर प्रभावित हो गए, ठीक है, और उनमें नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव हो गया कि भैया अगर हम भगवान की आराधना आराधना करेंगे, अगर उनको मन से चाहेंगे तो उनको आप देख पाएंगे, ठीक है, उनकी स्वभावों को आप देख पाएंगे, ठीक है, और उनको देखने के बाद आपको अनुभव हो जाएगा, ठीक है। तो इन जो नैसर्गिक शक्तियाँ ऋषियों को मिली हैं, ठीक है, इन नैसर्गिक शक्तियाँ जो हैं ऋषियों ने देवताओं की उपलब्धि मान ली कि भैया ये देवताओं की उपलब्धि है, और देवताओं के विषय में उत्पन्न विभिन्न जो भाव वाक्य हैं उसमें परिणत कर दिया गया, और इस पवित्र वाक्य के द्वारा देवताओं की आराधना की जाने लगी, ठीक है, और वहीं से ऋग्वेद धर्म का जन्म हो गया, ठीक है। और तत्कालीन समाज में यह माने जाने लगा, यानी कि जो आम समाज है, आम लोग हैं, ठीक है, उनको ये जानकारी हो गई कि तेज और शक्ति, जहाँ पर पावर हो, शक्ति हो, ज्ञान हो, सत्य हो, देवताओं के सभी गुण हैं, ठीक है, और बुराई को समाप्त, प्रकृति के नियम को नियमित करें, यानी कि जो बुराई है उसको समाप्त करें और प्रकृति के जो नियम है वो नियमित रूप से चलता रहे, और जो पापी है उसको दंड मिले, और जो सदाचारी है उसको उसके बदले उसको पुरस्कृत इनाम या फिर उसका जीवन सुखमय हो, ऐसा पुरस्कृत करें, ठीक है। तो ये है वैदिक काल में धार्मिक मान्यताओं के प्रचलित, ठीक है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। ऋग्वेद युग के पश्चात के काल को उत्तर वैदिक काल कहा जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऋग्वैदिक काल के बाद के काल को वैदिक युग कहते हैं। ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ठीक है ऋग्वेद की रचना की गई थी, किंतु उत्तर वैदिक काल में शेष तीन वेद सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है, और ब्राह्मण ग्रंथ या फिर ब्राह्मण ग्रंथों, उपनिषदों एवं आरण्यकों की रचना की गई है। यानी कि ऋग्वेद के पश्चात जो आया उसे उत्तर वैदिक काल कहा गया, ठीक है। और ऋग्वेद काल में सिर्फ ऋग्वेद की रचना हुई। किस काल में? ऋग्वेद में सिर्फ ऋग, ठीक है, ऋग्वेद काल की रचना हुई। लेकिन जब उत्तर वैदिक काल आया तो इसमें बाकी के जो तीन वेद हैं, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इनकी रचना की गई, ठीक है। क्योंकि आप सभी को मालूम है कि चार वेद होते हैं, ठीक है। और इस प्रकार पूरी क्वेश्चन का उत्तर पढ़ेंगे, महत्वपूर्ण है, समय ज़्यादा है नहीं, फिर भी मैं आपको एकदम मतलब कि एकदम सिंपल सा उत्तर प्रस्तुत करा हूँ ताकि आपको जरा सा भी डाउट ना हो और आपको जरा सा भी समस्या ना आए क्वेश्चन का उत्तर तैयार करने में। बिल्कुल आसान भाषा में एक दो बार प्रश्न, जिस भी प्रश्न का उत्तर आप पढ़ लेंगे वो आपके नस नस में भर जाएगा अगर मन से पढ़ेंगे तो, ठीक है। बहुत सिंपल सी परिभाषा। महाकाव्य काल की नैतिक दशा, ठीक है। तो महाकाव्य जैसे कि आपके रामायण हो गए, महाभारत हो गया, इनसे जुड़ा क्वेश्चन आएगा। कभी-कभी अति लघु उत्तर में आता है रामायण के बारे में, रामायण की परिभाषा दीजिए और महाभारत की परिभाषा दीजिए। कभी-कभी यही क्वेश्चन आपके दीर्घ उत्तर में आ जाता है कि महाकाव्य काल के बारे में बताइए, तो वहाँ पर ये प्रश्न महत्वपूर्ण है, आएगा जरूर। रामायण महाभारत की परिभाषा, महाभारत और रामायण के बारे में तैयार कर लीजिएगा, और महाकाव्य ये सब हैं ही रामायण महाभारत, तो आपको पक्का हेल्प मिलेगी, ठीक है। अगला है कि सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है भैया, ठीक है। जो आज की इस वीडियो में आपको क्वेश्चन बता रहे हैं ना, ये अगर मेरे द्वारा बताए गए जितने भी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में, इन सभी का उत्तर तैयार करके जाते हैं तो यदि आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आप आसानी से 50 से 60 नंबर ला सकते हैं, आसानी से, बिल्कुल, ठीक है। 50 से 60 नंबर 75 में से, ठीक है, पक्का ला लेंगे आप लोग, भरोसा है। और इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो कहीं ना कहीं पिछले सालों में कई बार पूछे जा चुके हैं और महत्वपूर्ण है, और इस बार आपके एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है, उसी टाइप के क्वेश्चन है, बस और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार हुई, यानी जो सिंधु घाटी सभ्यता है, ठीक है, इस किस प्रकार की थी, सॉरी किस प्रकार की थी, किस टाइप की थी, तो सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप में प्रथम नगरीकरण व प्रतिनिधित्व करती है। जनसंख्या का घनत्व, आर्थिक गतिविधि, तकनीकी प्रगति, उन्नत व्यापार एवं वाणिज्य तथा नगरों का व्यवस्थित रूप में होना आदि शहरीकरण की विशेषताएं हैं जो हड़प्पा सभ्यता में उपस्थित थी। यानी कि ये जो फैसिलिटी है जो एक नगर में होनी चाहिए वो वहाँ पर सभी चीज़ें उपलब्ध थी, ठीक है। और हड़प्पाई नगर जाल की तरह व्यवस्थित थे जो ग्रिड प्रणाली पर आधारित थे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल आदि स्थल शहरीकरण का महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अ, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो कि मैं पिछले वीडियो में आपको बता भी चुका हूँ, ठीक है। आपने नहीं देखा है तो फिलहाल कोई बात नहीं, तो ये देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का महत्व, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन भारतीय स्रोत, आपको भारतीय इतिहास के स्रोत याद कर लेना है, ठीक है। भारतीय इतिहास के कुछ स्रोत हैं, उनको जरूर तैयार कर लेना है, गूगल पर सर्च कर लीजिएगा, फिर इंटरनेट उस पर आप सीरीज है तो उसमें फिर बुक में पढ़ लेंगे, ठीक है।
ऐतिहासिक स्रोत के रूप में हड़प्पा सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन, मतलब कि ये ये जरूरी नहीं कि ये आएगा, ठीक है, लेकिन हड़प्पा सभ्यता से जुड़े एक दो क्वेश्चन आएंगे। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रस्तुत होने जा रहा है कि भैया वैदिक कालीन प्रमुख नदियों का परिचय दीजिए, ठीक है। तो याद रखेंगे ऋग्वेद में बयालीस नदियों का वर्तमान में उल्लेख मिलता है, ठीक है, जबकि चालीस अन्य नदियों के नाम भी प्राप्त है। नदियों में सरस्वती और सिंधु एक अनेक बार उल्लेख होता है, यानी कि है तो बयालीस नदी, लेकिन इनमें से सरस्वती और सिंधु का बहुत बार उल्लेख, यानी कि बहुत बार ये नाम लिया गया है और बहुत बहुत बार इनके बारे में डिटेल में आपके पाठ्यक्रम में बताया भी गया है, ठीक है। और सरस्वती को नदी तमा नदियों में श्रेष्ठ भी कहा जाता है। यह नदी उस काल में समुद्र में गिरती थी। सरस्वती के साथ साथ दृषद्वती नदी के भी अनेक उल्लेख प्राप्त हुए हैं। एक नदी है जिसका नाम है दृषद्वती, ठीक है, इसके भी बहुत ज़्यादा उल्लेख प्राप्त है। कहाँ कहाँ पर ये बहती हैं, कहाँ कहाँ पे निकली हैं, पूरी जानकारी दी गई है, आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। हम आपको मतलब कि सिंपल सा उत्तर प्रस्तुत करें तो आपको ज़्यादा हम इसके लिए एक्सप्लेन करने की मुझे आवश्यकता है नहीं, और फिलहाल समय ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं कि कौन कौन से इस बार आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, वो आप लोग तैयार कर लेंगे वो क्वेश्चन और उत्तर, इसलिए मैंने उत्तर भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दिया है, ठीक है। वैदिक कालीन राजनीति संस्थाओं का परिचय दीजिए, ये एक बार आया था प्रश्न, ठीक है। वैदिक कालीन राजनीति संस्था, फिर राजनीतिक स्थिति के बारे में ऐसा क्वेश्चन आएगा जरूर, ठीक है। एक अगला प्रश्न है कि भैया पिरामिड के विषय में आप क्या जानते हैं? तो पिरामिड बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में जरूर हम आपको बताएंगे, ठीक है। गीजा के पिरामिड, ठीक है, मिस्री कला की अमूल्य निधि है। यहाँ के एक पिरामिड की ऊंचाई जो है ना वो करीब करीब 480 फीट है और इसकी एक भुजा 775 फुट लंबी है, ठीक है। यह 13 एकड़ भूमि में बना है। इसमें ढाई ढाई टन भार के 23 लाख पाषाण खंड लगे हैं। ये तीन चतुरता से, ठीक है, चतुरता से जोड़े गए हैं और कहीं कहीं तो जोड़ की चौड़ाई एवं इंच के हजारवें भाग से भी कम है, ठीक है। यानी कि इतनी अच्छे से बनाई गई है कि उसमें कोई ये नहीं बता सकता कि यहाँ पर ज्वाइंट है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में जब कोई कोई आप लोग देखते नहीं कि घर बन जाता है तो घर बनने के बाद भाई जब तक उस पर प्लास्टर नहीं होगा, प्लास्टर नहीं होगा, तब तक तो भैया ईंट दिखेगी कि यहाँ पर ज्वाइंट हुई, लेकिन जब प्लास्टर हो जाएगा तो कोई नहीं बता पाएगा कहाँ पर ज्वाइंट है ईंट का, ठीक है। तो सेम उसी तरह इसमें भी इतनी चतुरता से, इतनी मतलब कि दिमाग से काम किया गया है, ठीक है, कि वहाँ पर कोई भी बता नहीं सकता कि यहाँ पर कहीं पर जोड़ भी है, ठीक है। और इस प्रकार आप लिखेंगे पिरामिड के बारे में, कितने फुट लंबा था, कितने फुट चौड़ा था, ठीक है, और कितने एकड़ में बना था, ये पूरी परिचय हो गई, ठीक है, ये लिख देंगे। और डॉक्टर गोयल इसको कहते हैं कि आधुनिक युग के बहुत कम कारीगरों में ऐसी भवन बनाने योग्य दक्षता है, मतलब कि आधुनिक काल के बहुत सारे इंजीनियर, बहुत सारे कारीगर हैं, लेकिन ऐसा भवन बनाना उनके बस की बात नहीं, मतलब कि उनके पास इतनी योग्यता है कि नहीं वो बना पाएंगे इतनी फिनिशिंग के साथ, ठीक है। और हेरोडोटस एक प्रमुख ठीक है, इतिहासकार है, इन्होंने कहा कि गीजा के विशाल पिरामिड को एक लाख व्यक्तियों ने बीस साल में बनाया था, ठीक है। यानी कि जो ये गीजा का पिरामिड है, ठीक है, इसको बनाने में एक लाख व्यक्ति लगे थे और इसमें जो समय लगा था वो बीस साल का लगा था। इस बात को ध्यान रखेंगे, ये मेन पॉइंट है, ठीक है। और अगला है कि अखनाटन कौन था, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, इग्नोर भी कर सकते हैं। मिस्र में नील नदी, इसके बारे में मैंने आपको पूरे अच्छे से समझा भी दिया है और आप समझ भी गए हैं। अभी ऊपर पहले क्वेश्चन ऊपर था ना, मिस्र में नील नदी, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में हर बार आता है और हर बार आता रहेगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमेशा आते ही आते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया गीजा क्यों प्रसिद्ध है, तो साफ साफ शब्दों में मैंने आपको बताया है, जो गीजा है वहीं पर भाई ये पिरामिड है, तो पिरामिड के कारण ये प्रसिद्ध है। मिस्री कलाकारों के स्थापत्य के सर्वोच्च नमूने पिरामिड है, ठीक है। ये विशाल पिरामिड मिस्र के फराओं की समाधियां हैं, ठीक है। फराओं के कुछ लोग थे, उनकी समाधियां हैं। पिरामिडों में खूफ द्वारा गीजा में बनाए गए पिरामिड सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं पिरामिड गीजा के, ठीक है। पिरामिड की आकृति त्रिभुज के समान होती है, किस तरह होती है, त्रिभुज की तरह होती है, ठीक है। गीजा के एक पिरामिड की ऊंचाई यहाँ पर आप लोगों को समस्त प्रस्तुत है चार सौ फीट, जैसे ऊपर है वही सेम है, ठीक है। और इसमें बताया जा रहा है कि तेईस लाख पत्थर की चट्टानें भी लगी हैं, ओके। महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। उत्तर वैदिक युगीन सिक्के, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तर युगीन सिक्के, ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। तो उत्तर वैदिक युग में मुद्राओं के अस्तित्व का उल्लेख नहीं मिलता है, परंतु निष्क, सतमान पाद और कृष्णल का उल्लेख अवश्य मिल जाता है। निष्क का उल्लेख पंचविंश ब्राह्मण में मिलता है, सतमान दक्षिणा के रूप में शृण का उल्लेख है और कृष्णल रत्ती को कहते हैं, पाद का उल्लेख दान का प्रसंग में मिलता है, ठीक है। प्रश्न कह रहा है कि भैया, मतलब उत्तर कह रहा है कि उत्तर का वैदिक युग में जो मुद्राएं थे उसका अस्तित्व का जो उल्लेख है वो मिला तो नहीं, लेकिन कुछ निष्क थे, कुछ सतमान थे, पाद थे और कृष्णल का अवश्य उल्लेख जो है ना वो अवश्य मिला है, लेकिन बताया जा रहा है कि वो सिक्कों का यानी मुद्राओं का नहीं मिला है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ठीक है, सिफिक्स किसे कहते हैं? ये आपकी अति लघुत्तर में कई बार मैंने देखा है, मैंने पिछले साल के मॉडल पेपर उठाए उसमें कई बार प्रश्न आया, ठीक है, सिफिक्स के बारे में। तो गीजे के पिरामिड के पास एक सिफिक्स नर तथा सिंह की मिली जुली मूर्ति बनी हुई है। यह 25 गज ऊंची तथा 50 गज लंबी है। इसे प्राचीन काल में हूँ के नाम से पुकारा जाता है। कभी कभी क्वेश्चन आता नहीं कि हूँ की परिभाषा दीजिए, तो यही है हूँ, ठीक है, हूँ के नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ है सुरक्षा का चौकीदार, ठीक है। आधुनिक समय में मिस्रवासी इसे अब्बुल होल के नाम से पुकारते हैं, जिसका अर्थ है भय का पिता, ठीक है, यानी कि डर का पिता एक तरीके से बोल सकते हैं, भय का पिता। महत्वपूर्ण प्रश्न अति लघुत्तरे में कई बार आया। हम्बुराबी, ये क्वेश्चन आपके अति लघुत्तरे और लघुत्तरे में ज़्यादा आता है, ठीक है, हम्बुराबी के बारे में।
अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंने पिछले सालों में कई बार देखा और हम्मुराबी से जुड़ा क्वेश्चन कॉमन है, सिंपल है और आता भी है हमेशा, ठीक है। तो एमोराइट वंश का छठा शासक हम्मुराबी था। किस वंश का? एमोराइट एक वंश था जिसका एक छठवां शासक था, ठीक है। उसने लगभग बयालीस वर्ष यानी कि 2123 ईसा पूर्व से दो हज़ार इक्कीस ईसा पूर्व तक शासन किया। ईसा पूर्व हमेशा उल्टा चलता है, इसलिए 2123 और दो हज़ार इक्यासी ईसा पूर्व उल्टा है ना, तो आप लोग कंफ्यूज मत हो क्योंकि ईसा पूर्व उल्टा चलता है, ठीक है। और ईस्वी जो है ना वो 2018 फिर 2022 23 ऐसे चलता है और ये उल्टा चलता है, ठीक है। तथा शासन किया, ठीक है, तक शासन किया। वह अपने युग का एक महान विजेता था, यानी कि जब उसका शासन था तो उसका एक महान विजेता था और उसने अपने पराक्रम और सैन्य बल से मेसोपोटामिया का एकीकरण किया, यानी कि इकट्ठा किया एक तरीके से, एक में किया, एकजुट किया। इसके बाद उसने एलम तथा असीरियों के शक्तिशाली राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। वह एक कुशल शासक और संगठनकर्ता भी था, यानी कि जो आसपास के राज्य थे, जो आसपास के असीरियों के शक्तिशाली राज्य थे, उनको जीत लिया और अपने साम्राज्य में उसने मिला लिया, ठीक है, आ, अपने ही वंश में, उमाराइट वंश में, ठीक है। और उसको जब विस्तार जो था उसको अपने में मिला लिया तो साम्राज्य का विस्तार किया, ठीक है। राज्यों को जीत कर अपने साम्राज्य को विस्तार किया कि भैया हमारा जो साम्राज्य बहुत बड़ा हो जाए, जीत लिया तो। भाई जब जीत लिया वहाँ के राजा को पराजय कर दिया तो वहाँ की जो जनता थी, वहाँ का जो सामान था, वहाँ की जो प्रॉपर्टी थी, वहाँ की जो भी चीज़ था, वो सब उसके साम्राज्य में आ गया, हम्मुराबी के, ठीक है। तो वह एक कुशल शासक भी था और साथ साथ में वो संगठन करता भी था एक तरीके से, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। चीन की दीवार के बारे में आप क्या जानते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चीवान चीन की दीवार हमेशा आता है, इस बार भी आएगा, ठीक है। तो चीन की उत्तर पश्चिमी सीमा पर हूणों के आक्रमण से रक्षा करने के लिए सी हुआंग टी ने, ठीक है, सी हुआंग टी एक चाइनीज विद्वान है जहाँ तक मुझे जानकारी, ठीक है, और यह दीवार बनवाई थी सी हु, ठीक है, हुआंग टी, क्योंकि ये चाइनीज ही नाम है, ठीक है, दीवार बनवाई थी चीन की, ठीक है। यह 1500 मील लंबी, 20 फीट चौड़ी तथा 22 फीट ऊंची थी। इसमें बीस हजार गुम्बदे, तेईस हजार स्तंभ और दस हजार सुरक्षा चौकियाँ बनी हुई थी। यह दीवार दस वर्ष में बनकर तैयार हुई थी। इस पर अंकित शब्द इस प्रकार हैं कि स्वर्ग के नीचे यह सबसे बड़ी सैनिक रोक है, यानी कि बोलते नहीं कि चीन की दीवार विश्व की सबसे बड़ी दीवार है, ठीक है। तो ये वही वाली है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और लाओत्से कौन था, ये अति लघु उत्तर में पिछले सालों में आ चुका है, ध्यान रखेंगे, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। दुंगी ये भी पिछले सालों में कई बार आ चुका है, इसको भी तैयार कर लेंगे। मेसोपोटामिया एक ऐसा क्वेश्चन है जो हमेशा आता ही आता है, ठीक है। तो मेसोपोटामिया जिसे 1918 ईस्वी में इराक की संज्ञा दी गई, दक्षिण पश्चिम एशिया का दजला फरात और उसकी सहायक नदियों द्वारा सिंचित भूक्षेत्र है, ठीक है। मेसोपोटामिया शब्द दो नदियों के मध्य के प्रदेश में अभिप्रेत है, जिसमें दजला फरात नदियों की संपूर्ण घाटी समाविष्ट है। मेसोपोटामिया शब्द यूनानी मेसोस एवं पोटामस शब्द के योग से बना है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे मेसोपोटामिया के बारे में, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय दोनों में पूछा जा चुका है पिछले सालों में। इसके बारे में आप अपने अनुसार भी गूगल पे कहीं से बुक में सीरियस से पढ़ के अच्छे से जाइएगा, हाई लेवल का प्रश्न है, जरूर आएगा परीक्षा में, ओके। और अगला प्रश्न है कि हड़प्पा संस्कृत के निर्माता कौन थे? याद रखेंगे हाई लेवल का क्वेश्चन है तो भैया हड़प्पा सभ्यता से जुड़े कई सारे क्वेश्चन आएंगे, हड़प्पा संस्कृत से जुड़े कई सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो हड़प्पा संस्कृत इस संबंध में तीन मत हैं। प्रथम मत में लक्ष्मण स्वरूप वत्स ने आर्यों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है, ठीक है। द्वितीय में गार्डन चाइल्ड ने सुमेरियों को सिंध का सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। वहीं पर तीसरे मत में जॉन मार्शल प्रमुख विद्वान है, इन्होंने द्रविड़ों को, द्रविड़ लोग थे, इनको सिंधु सभ्यता का निर्माता है माना है। यानी कि अलग-अलग जो हमारे इतिहासकार हैं, विद्वान हैं, वो लोग अलग-अलग लोगों को हड़प्पा संस्कृत के निर्माता मानते हैं, ठीक है। और डॉक्टर विमल पांडे ने कहा है या फिर इनका मत है कि भूमध्य सागरीय सिंधु प्रदेश में सबसे अधिक बहुसंख्या में थी, इसी जाति ने सबसे अधिक योगदान दिया है। तो इस प्रकार आप उत्तर लिख देंगे, ठीक है, हेल्प आपको मिल जाएगी। लेखन की प्राचीनता, ये कभी कदार आता है तो आप पढ़ें और चाहे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। सतमान, ये भी क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें और चाहे पढ़ें चाहे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अभिलेखों के प्रकार, ये कई बार आया, इसके बारे में जरूर जानिए, ठीक है। प्राचीन भारतीय इतिहास के निर्माण में अभिलेखों का विशेष महत्व है। देखिए भारतीय जो भारतीय इतिहास रहा है उसमें अभिलेख जो है वो बहुत ही महत्व, मतलब बहुत ज़्यादा योगदान रहा है, ठीक है। जैसे कि आज के समय मोबाइल का बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी का योगदान बहुत है, ठीक है, तब अभिलेखों का योगदान बहुत था, ठीक है, विशेष महत्व रहा है। शब्द की दृष्टि से अभिलेखों को निम्नलिखित प्रकार से विभाजित किया गया है: व्यापारिक अभिलेख, तांत्रिक अभिलेख, धार्मिक और शिक्षात्मक अभिलेख, शासन संबंधी अभिलेख, ठीक है, प्राप्तिपरक अभिलेख, पूजा या समर्पण परक अभिलेख, दान संबंधी अभिलेख, ठीक है, स्मारकीय अभिलेख और साहित्यिक अभिलेख, ठीक है। क्या है ना, इनको पत्थरों पे मतलब कि बना अभिलेख, मतलब कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि जो पत्थरों पे इनको लिख दिया जाता था, ठीक है, उसे ही अभिलेख बोलते हैं। कि जो पत्थर थे, कठोर धातु थी, ठीक है, या फिर कुछ उस तरह के तत्व थे, ठीक, कठोर थे, उन पे लेख लिखा जाता, जैसे कि आज पेन से लिखा जाता, ठीक है, तो उसे ही अभिलेख कहते हैं। और अभिलेख बहुत सारे प्रकार के हैं, देखिए सभी जगह अलग-अलग प्रस्तुत किए गए हैं। कई कई देखिए आपने थालियों पे सुन लिखा है, पत्थरों पे लिखा है, किलाओं पे लिखा है अभिलेख, ठीक है। तो बहुत सारे प्रकार हैं अभिलेख के जो कि यहाँ पर प्रस्तुत हैं, ये सारे अभिलेख के प्रकार हैं, ठीक है। तो अभिलेख की परिभाषा यही है कि जो कठोर पदार्थ होते हैं, पत्थर होते हैं, ठीक है, ठीक है, और जो धातु धातु होती है उस पर लेख जो लिखा जाता है, जैसे किला होते है उस पर लिख दिया जाता है कि भैया ये चीज़ ये यहाँ पर है, ठीक है, वो वही चीज़ होता है अभिलेख, ठीक है। और अगला प्रश्न है सिंधु घाटी के धर्म पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंधु घाटी से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा।
देखिए, ज़्यादातर तो अति लघु उत्तर में एक देखने को मिलेगा और एक आपको लघु दीर्घ में देखने को मिल सकता है। तो श्योर है कि आएगा ही आएगा, तो पढ़ लीजिएगा इसके बारे में, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग संभवतः एक ईश्वरीय सत्ता में विश्वास करते थे, मतलब भगवान पे वो पूरी तरह विश्वास करते थे। इससे वे विश्व की सृजनात्मक शक्ति मानते थे। इस परम शक्ति के दो स्वरूपों की कल्पना उनके मन में ज्ञात होती है, एक परम पुरुष और दूसरा परम नारी। कालांतर में विकसित हिंदू धर्म की पुरुष एवं प्रकृति शिव और पार्वती की कल्पना का आधार यही द्वंद्वात्मक धर्म ज्ञात होता है। शिलाखंडों, विशाल वृक्षों तथा पशुओं में आत्मा का निवास मानकर उनकी पूजा करते थे। इससे यह इंगित होता है कि वे बहुदेव, ठीक है, बहुदेववादी भी थे, ठीक है। यानी कि वो पशुओं के, वृक्षों के, इन सभी की चीज क्या है, वो उन पे एक तरीके से आत्मा मानकर उनकी पूजा करते थे, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे सिंधु घाटी के बारे में। वैदिक कालीन राजा के स्थित, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार आ चुका है। अगला प्रश्न प्रस्तुत होने जा रहा है कि वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था कैसी थी। हाई लेवल का प्रश्न आएगा ही आएगा, तय तैयार कर लीजिएगा। मोहन जोदड़ो से जुड़ा और मेसोपोटामिया इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, इस बार भी आएगा, तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अमृत भंडों का ऐतिहासिक महत्व तो कभी आता कभी नहीं आता, तो आप इसे बेशक आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो जो मैंने ऊपर इस वीडियो में क्वेश्चन और क्वेश्चन बताए हैं उनको तो आपको खास करके तैयार करके ही जाना जाना है। बाकी आपके पास समय है तो इनमें दिए गए सारे क्वेश्चन एंड आंसर सभी तैयार कर सकते हैं, क्योंकि सभी महत्वपूर्ण है। लेकिन जो जो मैंने बताया वो खास कर आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। आपको एग्जाम में मैं गारंटी दे रहा हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। आपको शायद ही पूरे यूट्यूब पे कोई इतनी गारंटी और इस तरह के प्रश्न प्रोवाइड कर पाए। मैं गारंटी ले रहा हूँ कि ये प्रश्न आएंगे ही आएंगे, और अगर आप अच्छे से इन प्रश्नों को तैयार करके जाएंगे तो आप 50 से 60 नंबर कम से कम ला पाएंगे सिर्फ इस वीडियो से। बाकी इसमें दिए गए जो क्वेश्चन हैं और उत्तर हैं वो बेसिक है, मतलब कि छोटे हैं, मतलब छोटे का मतलब ये उसका आंसर मैंने बेसिक छोटा छोटा रखा है। बाकी जैसे कि ये अति लघु उत्तरीय के लिए तो ठीक है, लघु उत्तरीय के भी चल जाएंगे, लेकिन दीर्घ उत्तरीय में आपको थोड़ा यही प्रश्न आएंगे तो थोड़ा आपको बना बना के भी लिख देना है, क्योंकि वहाँ पर 500 शब्दों में लिखना होता है। बाकी आप समझदार हैं और वहाँ पर आपको लिखा भी रहेगा कि कौन से प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में देना है, तो हिसाब से लिखेंगे, ठीक है। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए, और इस पीडीएफ को हम टेलीग्राम व्हाट्सएप पे दोनों प्रोवाइड करेंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा। जय हिंद।